आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Question में दे रखा है कि the locus of the centre of the circle which touches externally the circle x square plus y square minus six x minus six y plus fourteen is equal to zero and also touches the x axis is given by the equation. ठीक है, तो ये हमसे पूछा गया है कि किस इक्वेशन से अपन उसको लिख सकते हैं, ठीक है, लोकस को। तो देखो यहाँ पे सबसे पहला हमारा क्या है कि ये जो ये जो सर्किल है, ये सर्किल का अपन बात करें तो उसका अगर मैं सेंटर और रेडियस पता करूँ तो वो हमारा क्या हो जाएगा। तो देखो एक स्टैंडर्ड इक्वेशन अपन कैसे लिख सकते हैं सर्किल का, तो हमारा होता है x square plus y square, ठीक है, तो x square plus y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero. इसको कंपेयर करो इससे, तो यहाँ से अपन सेंटर हमारा क्या होता है, अगर इस, इस सर्किल का अपन लिखे सेंटर तो होता है minus g comma minus f, और रेडियस किसके इक्वल होता है, तो यहाँ पे जी का स्क्वायर प्लस एफ का स्क्वायर माइनस सी, ठीक है। तो इससे अपन इसको कंपेयर करें तो इस सर्किल का सेंटर हमारा क्या आ जाएगा, तो इस सर्किल का सेंटर आ रहा, देखो यहाँ से कंपेयर करो तो टू जी हमारा माइनस सिक्स के इक्वल है, यानी कि जी की वैल्यू अपन बात करें टू जी हमारा माइनस सिक्स के इक्वल है और टू एफ हमारा माइनस सिक्स के इक्वल है, तो यहाँ से जी का वैल्यू क्या आ गया, माइनस थ्री, ठीक है। तो जी हमारा माइनस थ्री और एफ भी हमारा माइनस थ्री, तो यहाँ से अपन बात करें तो सेंटर क्या आ गया, थ्री कॉमा थ्री, और रेडियस की बात करें तो क्या हो जाएगा, नाइन प्लस नाइन, ओके, और माइनस फोर्टीन, यानी कि ये हमारा आ गया square root of four, that is two. तो रेडियस हमें टू पता चल चुका है, ओके। अब देखो इसको डायग्राम से समझो, एक सर्किल है, ठीक है, एक सर्किल मान लो यहाँ पे, तो एक सर्किल मैं यहाँ पे एज्यूम करता हूँ ऐसा कुछ, ठीक है, ये हमारा कोऑर्डिनेट एक्सिस है, तो कोऑर्डिनेट एक्सिस x-axis है और ये हमारा वाई एक्सिस है। अब इसमें क्या हो रहा है कि सर्किल जो हमारा है वो x-axis को टच कर रहा है, जो फर्स्ट सर्किल है वो x-axis को टच कर रहा है, तो कुछ ऐसा होगा, यानी कि ऐसा, ठीक है, ये हमारा सर्किल है और ये हमारा x-axis को टच कर रहा है। तो अगर मैं इस सेंटर को यहाँ पे, इसके सेंटर को एच कॉमा के मान लूँ, तो रेडियस जो है वो रेडियस हमारा किसके इक्वल हो जाएगा, तो ये हमारा रेडियस बन जाएगा, ठीक है। ये अपन यहाँ पे परपेंडिकुलर x-axis पे ड्रॉ करें तो, तो ये रेडियस किसके इक्वल हो जाएगा, इसके वाई कोऑर्डिनेट यानी कि के के इक्वल, ठीक है। तो ये हमारा के के इक्वल हो जाएगा इसका रेडियस, ओके। अब देखो जो दूसरा सर्किल है उसका सेंटर है थ्री कॉमा थ्री और रेडियस है टू, ठीक है। तो यहाँ पे सेंटर थ्री कॉमा, तो मान लो ये रहा हमारा, ठीक है, सेंटर इसका क्या है थ्री कॉमा थ्री, ठीक है, और रेडियस हमें पता है वो क्या है हमारा, इसका टू है, ओके। अब अपन क्या करते हैं, इसको सी वन बोल देते हैं, ठीक है, ये सेंटर, और इस सेंटर को सी टू बोलते हैं। तो सी वन से अपन सी टू अगर एक लाइन यहाँ पे मैच करें, ठीक है, तो सी वन से सी टू मैंने एक लाइन मैच किया, तो अपन अगर ये हमारा जो सर्किल है, सेकेंड सर्किल क्या कर रहा था, एक्सटर्नली टच कर रहा था, इसलिए ये फिगर बना। तो इससे अपन क्लियरली देख सकते हैं कि जो सी वन और सी टू के बीच का डिस्टेंस है वो हमारा क्या है, तो सर्किल वन के रेडियस यानी R one plus circle two के रेडियस के इक्वल यानी कि are to के इक्वल, ये कंडीशन मिला। अब देखो सी वन और सी टू का अगर अपन डिस्टेंस फार्मूले से निकाल लें तो डिस्टेंस फार्मूला हमारा क्या होता है, दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस कैसे निकालते हैं अपन, तो x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ये होता है हमारा डिस्टेंस फार्मूला। तो सिमिलरली सी वन और सी टू के लिए अपन क्या करेंगे, तो यहाँ पे स्क्वायर रूट ऑफ, अगर मैं एक्स वन और वाई वन यहाँ पे एच और के को बोल दूँ और एक्स टू और वाई टू थ्री और थ्री को बोल दूँ, क्या हो जाएगा, थ्री माइनस एच का होल स्क्वायर, ठीक है, प्लस यहाँ पे थ्री माइनस के का होल स्क्वायर, क्या हो जाएगा ये, यहाँ पे थ्री माइनस के का whole square is equal to, ये देखो R one plus R two, हमें आर वन मालूम है, आर वन हमारा क्या है, के है, ठीक है, और आर टू भी हमें मालूम है वो टू है, तो हो जाएगा ये के प्लस टू, ठीक है। अब स्क्वायर बोथ साइड कर दो तो देखो थ्री माइनस एच का होल स्क्वायर, यहाँ पे अगर सबसे पहले स्क्वायर करते हैं तो थ्री माइनस एच का whole square plus three minus k का whole square is equal to k plus two का होल स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ से ए प्लस बी का होल स्क्वायर के फॉर्म में इसको तोड़ो तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर है, सॉरी, ये क्या हो जाएगा nine plus h square minus six h plus plus यहाँ पे क्या हो जाएगा nine plus k square minus six k is equal to k plus two का होल स्क्वायर, यानी कि के का square plus four plus four k, ठीक है। तो ये हमें मिल गया। तो यहाँ से देखो हमें क्या मिल जाएगा, एक के स्क्वायर से तो एक के स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या मिल गया, एच का स्क्वायर, ओके। अब ये हमारा एच का स्क्वायर है, माइनस सिक्स का एच मिला, ठीक है। और ये जो सिक्स के है इसको अगर माइनस फोर के को मैं लेफ्ट हैंड साइड ले आऊँ तो ये क्या बन जाएगा, माइनस टेन के, ठीक है। अब देखो कांस्टेंट टर्म हमारा क्या है, तो नाइन प्लस नाइन यानी कि एटीन, एटीन माइनस फोर यानी कि यहाँ पे plus fourteen is equal to zero. तो अब हमें इसी का लोकस फाइंड आउट करना है, यानी कि सेंटर का जो लोकस फाइंड आउट करना था, यानी कि एच और के का हमें लोकस फाइंड आउट करना था, तो लोकस फाइंड आउट करने के लिए अपन ने एच और के माना था सेंटर को, तो इसको एच और के को अपन किससे रिप्लेस करेंगे, एक्स और वाई से, ठीक है। तो यहाँ पे रिप्लेस कर दो तो एच के जगह पे एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, ओके। और देखो यहाँ पे एच के जगह पे फिर से एक्स हो जाएगा और ये हमारा क्या बन जाएगा, टेन के के जगह पे y plus fourteen is equal to zero. तो ये हमारा आ गया सेंटर का लोकस, यही हमारा फाइनल आंसर है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।